हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं हूं शफाकत अली, आप देख रहे हैं Shafaqat tech YouTube channel. Friends, आज की वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि outlook का अकाउंट किस तरह से क्रिएट करते हैं। जैसा कि आपको पता है कि टिकटॉक का अकाउंट पाकिस्तान में मोनेटाइज नहीं होता, तो इसके लिए आपको Microsoft का अकाउंट चाहिए होता है। जैसा कि आपको पता है कि टिकटॉक का अकाउंट पाकिस्तान में मोनेटाइज नहीं होता, इसके लिए आपको यूएसए या यूके का अकाउंट क्रिएट करना होता है, तो उसके लिए आपको Microsoft का अकाउंट भी क्रिएट करना पड़ता है। Outlook या Hotmail का अकाउंट Microsoft का अकाउंट की तरफ से ही होता है। तो चलिए इस वीडियो में मैं आपको बताता हूं कि Outlook का अकाउंट किस तरह से क्रिएट करते हैं। वीडियो को पूरा देखिएगा, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करनी होगी। तो यहाँ पे मैं प्ले स्टोर ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पे आपने टाइप करना है Outlook. तो यहाँ पे जस्ट सिंपली आपने टाइप करना है Outlook. यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारे पास एक एप्लीकेशन शो हो रही है Microsoft Outlook. तो यहाँ पे मैंने एप्लीकेशन ऑलरेडी इंस्टॉल की हुई है, तो आपने जस्ट सिंपली ओपन पे क्लिक कर देना है। क्योंकि हमने एक न्यू अकाउंट क्रिएट करना है, तो यहाँ पे मैं क्रिएट न्यू अकाउंट के बटन पे क्लिक करता हूँ। उसके बाद यहाँ पे आपने अपना ईमेल एड्रेस ऐड करना है। ईमेल एड्रेस कोई भी एक नेम हो सकता है, ठीक है। उसके बाद आपने यहाँ पे अपना ईमेल एड्रेस ऐड करना है। अगर आपका ईमेल एड्रेस किसी और ने क्रिएट किया हुआ है तो आप थोड़े से करैक्टर चेंज करके भी चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं जल्दी से कोई भी एक ईमेल एड्रेस ऐड कर देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने एक ईमेल एड्रेस ऐड कर दिया है। अब राइट साइड पे आप देख सकते हैं कि हमारे पास outlook dot com show हो रहा है। आपने यहाँ पे क्लिक करना है तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारे पास दो डोमेन शो हो रही हैं, एक Outlook और एक Hotmail। आप इनमें से कोई भी सिलेक्ट कर सकते हैं। मैं Outlook सेलेक्ट करूँगा और उसके बाद नेक्स्ट के बटन पर क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारे पास नेक्स्ट पेज ओपन हो चुका है। इसका मतलब है हमारा जो अकाउंट था वो अवेलेबल है। तो यहाँ पे अब हमें पासवर्ड इंटर करना है, तो यहाँ पे मैं एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड इंटर कर देता हूँ। तो उसके बाद आपने नेक्स्ट के बटन पे क्लिक कर देना है। तो अब यहाँ पे हमारे पास फर्स्ट नेम और लास्ट नेम है, यहाँ पे हमें इंटर करना होगा। तो जल्दी से मैं यहाँ पे इंटर कर देता हूँ। उसके बाद आपने यहाँ पे नेक्स्ट के बटन पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आपने कंट्री या रीजन सेलेक्ट करना है, तो यहाँ पे मैं पाकिस्तान सेलेक्ट करूँगा। उसके बाद हमारे पास डेट ऑफ बर्थ है, तो जल्दी से मैं डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे मैं नेक्स्ट के बटन पे क्लिक कर देता हूँ। अब यहाँ पे हमें एक पज़ल सॉल्व करनी होगी, क्योंकि हमें प्रूव करना होगा कि हम एक रोबोट नहीं हैं, हम एक ह्यूमन हैं। तो यहाँ पे मैं क्लिक करने के बाद नेक्स्ट के बटन पे क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारे पास पज़ल शो हो रही है। यहाँ पे फिंगर की डायरेक्शन है, हमने उसी तरह ये शूज़ की भी डायरेक्शन चेंज करनी है। तो अब हमें इसे इसकी डायरेक्शन जो है वो चेंज करते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि दोनों की डायरेक्शन सेम हो चुकी है। अब हम सबमिट के बटन पे क्लिक करते हैं।
तो अब हमने इसकी डायरेक्शन भी चेंज करनी है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि दोनों की डायरेक्शन अब सेम है। तो यहाँ पे मैं सबमिट के बटन पे क्लिक करता हूँ। अब हमारे पास तीसरी पजल्स है तो इसको भी हम चेंज कर लेते हैं। उसके बाद सबमिट के बटन पे क्लिक करते हैं। इस तरह अब हमने चौथी जो है वो भी चेंज करनी है और सबमिट के बटन पे क्लिक कर देना है। तो ये हमारी लास्ट है, तो यहाँ पे मैं इसे भी चेंज कर देता हूँ और सबमिट के बटन पे क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारी वेरिफिकेशन कंप्लीट हो चुकी है। इस तरह से आपने पज़ल को सॉल्व कर लेना है। अगर आपको सॉल्व नहीं होती है तो आप दोबारा भी इसे चेंज कर सकते हैं, दोबारा भी इसे अप्रूव कर सकते हैं। अगर आपके पास ये सॉल्व नहीं होती तो आप दोबारा भी ट्राई कर सकते हैं। उसके बाद ओके के बटन पे क्लिक करना है। तो अब यहाँ पे हमारे पास ये पिक्चर वगैरह ऐड करने के लिए बोल रहा है, लेकिन हम यहाँ पे मे बी लेटर पे क्लिक करके इसे इग्नोर कर देंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा अकाउंट सिंक हो रहा है, अभी हमें वेट करना होगा। तो यहाँ पे मैं नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे एक्सेप्ट पे बटन पे क्लिक करता हूँ। उसके बाद कंटिन्यू टू Outlook पे क्लिक करता हूँ तो देखें हमारा अकाउंट क्रिएट हो चुका है। इस तरह से आप Outlook या Hotmail का अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखें, बाय बाय।